vah kha chuka tha को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज के इस वीडियो में हम इस वाक्य का englishtranslation सीखेंगे। इसकी इंग्लिश होती है he had eaten. He had eaten. तो चलिए सीखते हैं कि ये किस नियम पर इंग्लिश में ट्रांसलेट हुआ है। तो देखिए, जिस भी हिंदी वाक्य के अंत में चुका था रहता है, जैसे कि इस वाक्य में है कि खा चुका था, वो pastperfecttense का सेंटेंस होता है। और pastperfecttense के अफर्मेटिव सेंटेंसेस को, जो कि एकदम साधारण होते हैं पास्ट परफेक्ट में, ऐसे वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। तो इस वाक्य में सब्जेक्ट है वह, और वह को इंग्लिश में ही कहते हैं। उसके बाद हैड लिखना है, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है। वर्ब का थर्ड फॉर्म है खाना, और खाना को इंग्लिश में ईट कहते हैं, और ईट का थर्ड फॉर्म हो जाएगा ईटन। ठीक है, ही हैड ईटन। दोस्तों, सिर्फ एक मिनट में किसी भी हिंदी वाक्य का englishtranslation और उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम भी सीखते रहने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।